एग्जाम के दिन अब कम ही बचे हैं, फालतू समय में तुम दिन ना बिताओ, दिन रात जाग के प्रैक्टिस कर लो, पूरा तुम कर लो सिलेबस प्यारे। edufiber में बताया गया जो, ओ edufiber में बताया गया जो, एग्जाम में है बस वही सब आने, इतना ही बस तुम कर लो रे, मेरिट अच्छा हो जाएगा रे प्यारे। इतना ही बस तुम कर लो रे, मेरिट अच्छा हो जाएगा रे प्यारे।
तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा बोर्डवा पे, ध्यान से देखिए भाई क्या है। अकबर डैश वर्ष की आयु में सम्राट बना। पूछा जा रहा है अकबर जो है वो सम्राट कितने वर्ष की आयु में बना है। हमारे पास चार ठो ऑप्शन है भाई, सोलह वर्ष है, उन्नीस वर्ष है, तेरह वर्ष है, दस वर्ष है। तो इसमें से क्या हो जाएगा राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तेरह वर्ष की उम्र में वो क्या बना था? सम्राट बना था। चलिए इससे कुछ जुड़ी जानकारियां देख लेते हैं। क्या जुड़ी जानकारियां हैं बताएंगे तो क्वेश्चन एक, लेकिन जानकारी देंगे इससे अनेक, जिससे हो जाएगा आपका सिलेक्शन बहुत ही आसानी से। चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो हुमायूं की मृत्यु के समय अकबर पंजाब में सिकंदर सूर को समाप्त करने में संलिप्त था। उसके बाद हुआ क्या, उस अवसर पर बैरम खां, जो कि बाबर का क्या था भाई, सेनापति था, यानी अकबर का भी ये क्या हो जाएगा, सेनापति हो जाएगा, उसके संरक्षक के रूप में कार्य कर रहा था। देखो ये जो बैरम खां है ये अकबर को बचा रहा था, संरक्षण दे रहा था। हुमायूं की मृत्यु की सूचना मिलने पर पंजाब में गुरुदासपुर जिले के निकट कलानौर नामक स्थान पर 14 फरवरी 1556 के अकबर को मुगल बादशाह घोषित किया गया। उस समय अकबर की आयु लगभग कितनी वर्ष, तेरह वर्ष चार महीने थी। चलिए देख लेते हैं। और ये जो 1556 जो आप देख रहे हैं ये पानीपत पानीपत लड़ाई है। पानीपत की तीन लड़ाई, पंद्रह छब्बीस छप्पन इकसठ भाई। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। ये रहा बोर्डवा पे। कलानौर में राज्य अभिषेक के समय अकबर की आयु कितनी थी? फिर से वही क्वेश्चन आ गया भाई, कितना वर्ष हो जाएगा? तेरह वर्ष हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। ये रहा अगला क्वेश्चन। पानीपत की द्वितीय लड़ाई किन दो सेनाओं के बीच लड़ी गई थी? देखिए पानीपत का कहानी आपको बताते हैं भाई, आप सिर्फ ये याद करके रखिए। पानीपत की तीन लड़ाई, क्या? पानीपत की तीन लड़ाई, पंद्रह छब्बीस छप्पन इकसठ भाई। क्या क्या बोले भाई? पंद्रह छब्बीस छप्पन इकसठ भाई। बस ये जो 1526 है ये हो जाएगा पानीपत की पहली लड़ाई। पंद्रह वो हो जाएगा दूसरी, और 1761 जो हो जाएगा वो हो जाएगी तीसरी। चलिए देखते हैं, इसमें पूछा गया भाई बाबर तथा लोधी साम्राज्य के बीच हुआ क्या, बाबर तथा राणा सांगा के बीच हुआ क्या, अकबर और हेमू के बीच हुआ क्या, अकबर और मेवाड़ के राणा प्रताप के साथ हुआ क्या। तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा अकबर और हेमू। हेमू माने हो गया हेमचंद्र, और हेमचंद्र कौन था, ये हेमू कौन था, ये शेरशाह सूरी का सेनापति था। और अकबर, अकबर ने लड़ाई नहीं लड़ा था, अकबर का जो सेनापति है यानी बैरम खां, बैरम खां के बीच हुआ था। इन दोनों में जब लड़ाइयां शुरू हो गई तो उस, उस लड़ाई में किसका जीत हुआ, तो उस समय अकबर का जीत हो गया। अकबर का जीत बोले तो बैरम खां जीत गया और बेटा हेमू यानी हेमचंद्र का माथा ही अलग कर दिया, उसका सिर धड़ से अलग कर दिया। इस तरह से उसकी हत्या कर दी गई। चलिए देखते हैं इससे जुड़ी कुछ जानकारियां। पानीपत का द्वितीय युद्ध 5 नवंबर, अगर पूछा जाए कौन सा डेट में हुआ था, कौन सा डेट हुआ, तो 5 नवंबर 1556 को अकबर यानी बैरम खां, कौन था, अकबर का सेनापति, एवं हेमू के, हेमू का मतलब भी बता दिया आपको, हेमू का मतलब क्या होता है, हेमचंद्र होता है, के मध्य लड़ा गया था। हेमू पराजित हुआ और पकड़ा गया। अब बैरम खां ने उसका सिर काट दिया और उसकी मृत्यु हो गई। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, महाभारत का फारसी में अनुवाद किसने किया? देखिए महाभारत जिसे जय संहिता के नाम से जाना जाता है, तो इसका अनुवाद फारसी में किसने किया भाई? बदायूनी, अबुल फजल, इब्न बतूता, बाबर। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? बदायूनी। तो चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ विशेष जानकारियां। अकबर के आदेश से महाभारत के विभिन्न भागों का फारसी में रजनामा नाम से अनुवाद अब्दुल कादिर बदायूनी, नकीब खां, फैजी आदि विभिन्न विद्वानों ने सम्मिलित प्रयासों से बनाने का कार्य किया। चलिए देख लेते हैं अगला प्रश्न, रामायण का अनुवाद फारसी में किसने किया? पूछा जाएगा भाई रामायण का, वो तो बता दिए, महाभारत का कौन था। चलिए अब रामायण का देख लेते हैं। रामायण का अबुल फजल है, बदायूनी है, अब्दुल लताह है, ईश्वर दास है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा बदायूनी। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ विशेष जानकारियां। चलिए देखते हैं। तो रामायण का भी फारसी में अनुवाद पंद्रह सौ उनबे ईस्वी में अब्दुल कादिर बदायूनी ने किया था। बदायूनी अकबर के महत्वपूर्ण दरबारी इतिहासकारों में से एक थे। ये एक इतिहासकार थे। वह बदायूं का रहने वाला था। उसने मुंतखब उल तवारिख नामक ग्रंथ की रचना की। वह एक कट्टर मुसलमान था, अतः उसने प्रत्येक चीज को शरण शरा के तराजू पर तोला। किसके तराजू पे? शरा के तराजू पे। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन ये रहा बोर्डवा पे, निम्नलिखित में से किसने अकबर की जीवन कथा लिखी थी? अकबर का जीवन के बारे में किसने लिखा था ये पूछा गया है। अब देखिए उस समय तो अकबर महाराजा था ना, अब उसका जिंदगी कैसे वो जीता है, सुबह क्या करता है, शाम को क्या करता है, खाना में क्या खाता है और मनोरंजन के लिए क्या क्या करता है, वही उसका पूरा बायोग्राफी छाप डाला किसने? तो ऑप्शन नंबर एक Abul Fazal, option number B Faizi, Abdul Nabi Khan, Birbal. तो इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा अबुल फजल ने। अबुल फजल ने क्या किया? अकबर का अकबरनामा कर डाला। अकबरनामा यानी अकबर का आत्मकथा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। उससे पहले कुछ जुड़ी विशेष जानकारी। अबुल फजल मुगल सम्राट अकबर के प्रधानमंत्री एवं उनके दरबार के नौ रत्नों में से एक थे। इन्होंने अकबरनामा, जो कि बता रही अकबरनामा यानी अकबर का बायोग्राफी नामक पुस्तक की रचना की। यह पुस्तक तीन खंडों में विभाजित थी। ये जो अकबरनामा है वो कितने भागों में बांटा गया था? तीन भागों में बांटा गया, ठीक है। और इसका अंतिम जो भाग है यानी अंतिम खंड को आईने अकबरी के नाम से जाना जाता है। तो इससे एक सवाल आ गया, आईने अकबरी का लेखक कौन है? तो ही हो जाएगा अबुल फजल। तो अबुल फजल ने पंचतंत्र का फारसी अनुवाद भी किया था। यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पंच पंचतंत्र का फारसी में अनुवाद किसने किया? तो इसका जो उत्तर है वो क्या हो जाएगा? अबुल फजल ही हो जाएगा। उसके बाद अनवार ए सुहेली के नाम से किया था। ये जो पंचतंत्र की कहानी है उसका फारसी में जो अनुवाद किया था, किस क्या नाम रखा गया था? अनवार ए सुहेली। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। आईने अकबरी पुस्तक के लेखक, देखिए फिर से आ गया, कितना अच्छा है जवाब, वही अबुल फजल। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन ये रहा अकबरनामा, अकबरनामा भी हो जाएगा अबुल फजल। चलिए आईने अकबरी और अकबरनामा में क्या अंतर है? अकबरनामा गोटा किताब ठोकर नाम है, ठीक है, गोटा किताब माने पूरा किताब का, और उसके अंदर का अंतिम भाग तीसरा खंड को हम लोग क्या बोलते हैं? आईने अकबरी के नाम से जानते हैं। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है, वह प्रसिद्ध जैन विद्वान कौन था जिसका अकबर बहुत सम्मान करता था? देखिए अकबर जो भाई सभी का सम्मान करता था, उसके जो भी रत्न थे नौ रत्नों में सभी का वो बहुत अच्छा सम्मान करता था, खासकर बीरबल का कुछ ज्यादा ही करता था। तो इसमें पूछा जा रहा है भाई किसका, ये जैन विद्वान कह रहा है, हेमचंद्र, हरिविजय, वस्तुपाल, भद्रबाहु। तो ऑप्शन नंबर बीस प्रश्न का क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा हरि विजय, एक जैन विद्वान थे। चलिए इससे जुड़ी कुछ विशेष जानकारी देख लेते हैं। विशेष जानकारी क्या है? हरिविजय सूरी, पूरा नाम क्या है? हरिविजय सूरी नामक प्रसिद्ध जैन विद्वान का अकबर बहुत सम्मान करता था। हरिविजय सूरी को अकबर द्वारा जगत गुरु की उपाधि दी गई थी। कौन सा गुरु? जगत गुरु। जगत गुरु के नाम से किसे जाना जाता है? सवाल यह भी पूछा जा सकता है। तो क्या हो जाएगा? हरिविजय सूरी।
मुगल दरबार में एक अन्य विद्वान जिन चंद्र सूरी भी रहते थे, जिन्हें युग प्रधान की उपाधि दी गई थी। देखिए युग प्रधान के नाम से किसे जाना जाता है, ये सवाल पूछा जा सकता है। दूसरा सवाल ये पूछा जा सकता है जगत गुरु के नाम से किसे जाना जा सकता है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो इसका जो सही जवाब है वो क्या हो जाएगा आपका, वही हरिविजय। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। दीन इलाही बनाने का मूल उद्देश्य क्या था, दीन इलाही क्यों बनाया गया था? ठीक है, देखिए विश्व बंधुत्व के लिए, वैश्विक निष्ठा के लिए, वैश्विक मैत्री के लिए या वैश्विक भरोसा के लिए। तो क्या हो जाएगा, विश्व बंधुत्व के लिए। तो चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन ये रहा, हल्दी घाटी की लड़ाई किनके बीच लड़ी गई थी? हल्दी घाटी का लड़ाई की बात हो रहा है, इससे पहले पानीपत की लड़ाई हम लोग देख लिए, पानीपत की तीन लड़ाई पंद्रह छब्बीस इकसठ भाई। चलिए देख लेते हैं, पंद्रह छब्बीस छप्पन इकसठ भाई, पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ छप्पन और सत्रह सौ इकसठ। चलिए देख लेते हैं, अकबर और राणा संग्राम सिंह, अकबर और मेदिनी राय, अकबर और राणा प्रताप सिंह, अकबर और उदय सिंह। तो इसका जो सही जवाब है वो हो जाएगा अकबर और राणा प्रताप सिंह के बीच हल्दी घाटी की लड़ाई हुई थी। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। उससे पहले कुछ विशेष जानकारी देख लेते हैं। हल्दी घाटी की प्रसिद्ध लड़ाई 1576 ईस्वी में मेवाड़ के शासक राणा प्रताप और अकबर की सेना के मध्य हुई थी। इस युद्ध में मुगल सेना का नेतृत्व मान सिंह ने किया था। किसने किया था? मान सिंह ने और आसफ खान ने किया था। इसका परिणाम मुगल सेना के पक्ष में रहा तथा राणा प्रताप को स्वयं को सुरक्षित रखने हेतु समीप की पहाड़ी में शरण लेनी पड़ी। भाई अपने आप को बचाने के लिए उसको कहाँ छुपना पड़ा? बगल की जो पहाड़ी है, हल्दी घाटी क्या है? पहाड़ी इलाका है। तो जैसे मैदान है, मैदान के बगल में पहाड़ था बड़ा बड़ा, वहां जाके वो छुप गया ता, ताकि अपना जान को बचा सके। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, मनसबदारी प्रणाली किसने आरंभ की थी? मनसबदारी। चलिए देख लेते हैं भाई, इसका भी जो सही जवाब है वो अकबर ही हो जाएगा क्योंकि अकबर से रिलेटेड क्वेश्चंस देख रहे हैं। चलिए कुछ विशेष जानकारी देख लेते हैं। मुगल प्रशासन व्यवस्था पूर्णतः मनसबदारी प्रथा पर आधारित थी। चलिए देख लेते हैं, इसे अकबर ने अपने शासनकाल के ग्यारहवें वर्ष में प्रारंभ किया था। इस प्रथा के अंतर्गत उन व्यक्तियों को सम्राट द्वारा एक पद प्रदान किया जाता था मनसबदारी में। जैसे आ, कोई अच्छा काम किया तो उसको बेटा हम क्या करेंगे, अपना मंत्रिमंडल में शामिल कर लेंगे। चलिए उसको दे दिए फलना काम कि तुम बेटा करो, तुम राजस्व मंत्री बन जाओ, तुम सेनापति बन जाओ, ऐसे करके वो अपना अपना पद को बांटा करता था। उसी को हम लोग यहाँ पे क्या बोलने बोलते हैं, मनसबदारी प्रथा। लेकिन इसमें क्या करता था, छोटे छोटे जगहों में छोटा छोटा पद अर्जित कर देता था। कौन? अकबर ने। तो देखिए, तो एक पद प्रदान किया जाता था जो शाही सेना में होते थे, दिए जाने वाले पद को मनसब कहा जाता था। क्या कहा जाता था? मनसब। और ग्रहण करने वाले व्यक्ति को मनसबदार कहा जाता है। जैसे सूबेदार नाम सुने होंगे ना, हवलदार नाम सुने हैं ना, उस तरह का इसको जो ग्रहण करता था मनसब को, उसको क्या बोलते हैं? मनसबदार। और इसी से क्या हो जाएगा, मनसबदारी प्रथा हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं।
और इससे एक जुड़ी विशेष जानकारी है, विशेष जानकारी आपको क्या याद करके रखना है, देखिए अकबर की मनसबदारी, अकबर की मनसबदारी व्यवस्था मंगोल नेता चंगेज खां की दशमलव प्रणाली पर आधारित थी। यह भी पूछा जा सकता है कि अकबर की मनसबदारी प्रणाली किस पर आधारित थी, तो किस पर आधारित थी? चंगेज खां की दशमलव प्रणाली पर आधारित थी। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन ये रहा बोर्डवा पे, निम्न में से किसने मनसबदारी व्यवस्था का सूत्रपात किया? शाहजहां, शेरशाह, शेरशाह, अकबर, जहांगीर। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? अकबर। चलिए चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। फतेहपुर सिकरी का निर्माण किसने किया? फतेहपुर सिकरी, सिकरी का निर्माण अकबर ने ही किया है। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ विशेष जानकारी। विशेष जानकारी क्या है, ध्यान से देखिए। उत्तर प्रदेश के आगरा क्षेत्र में स्थित फतेहपुर सिकरी का निर्माण मुगल शासक अकबर ने करवाया था। यह हिंदू और मुस्लिम वास्तु शिल्प के मिश्रण का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है। भाई हिंदू भी और मुस्लिम भी दोनों अपना अपना कला को उसमें मिश्रित किया है और उसका एक सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है फतेहपुर सिकरी। कहाँ पे है यह आप कमेंट कीजिए। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन ये रहा, निम्नलिखित में से किसने फतेहपुर सिकरी के पंचमहल का निर्माण करवाया था? भाई पंचमहल, फतेहपुर सिकरी में एक महल था जिसका नाम था पंचमहल। किसने किया? जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। भाई अकबर पढ़ रहे हैं तो अकबर ही हो जाएगा, याद करके आपको रखना है। फतेहपुर सिकरी का जो राजमहल है जिसे पंचमहल के नाम से जाना जाता है, किसने बनवाया? तो किसने बनवाया भाई? अकबर ने बनवाया। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ जानकारी। क्या जानकारी है विशेष? अकबर ने आगरा से 36 किलोमीटर दूर फतेहपुर सिकरी में, कितना आगरा से कितना किलोमीटर दूर है? 36 किलोमीटर दूर, 1572 ईस्वी में एक राजमहल सह किले का निर्माण आरंभ किया। यह आठ वर्षों में बनकर तैयार हुआ था। बनने में कितना साल लगा था पंचमहल को? पांच साल नहीं, आठ साल। इसमें जोधाबाई महल, पंचमहल, स्वर्ण महल, सुनहला मकान, दीवाने आम, दीवाने खास, मरियन मरियम कोठी, बीरबल कोठी आदि प्रमुख थे। देखिए बीरबल के लिए एक अलग कोठी बना के रखा था जिसका नाम था बीरबल कोठी। काहे कि सबसे ज्यादा दिमागदार कौन था उस समय? राजा बीरबल। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक फतेहपुर सिकरी में स्थित नहीं है? बोला भाई इसमें से जो चार ऑप्शन दिया गया है इसमें एक फतेहपुर सिकरी में स्थित नहीं है। क्या नहीं है? पंचमहल है क्या? मोती मस्जिद है क्या? सलीम चिश्ती का मकबरा है कि मरियम पैलेस है क्या? तो अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा, पर मरियम पैलेस भी था वहां पे, पंचमहल भी था, सलीम चिश्ती का मकबरा भी था। तो क्या नहीं है? मोती मस्जिद। ये कहाँ है? ये दिल्ली में है। ठीक है, ये कहाँ है? दिल्ली में मोती मस्जिद है। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन।
चलिए, बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? बुलंद, देखिए बुलंद दरवाजा बहुत बड़ा दरवाजा है भाई, पश्चिम बंगाल, गुजरात, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु। तो इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा उत्तर प्रदेश में। चलिए इससे जुड़ी कुछ विशेष जानकारियां देख लेते हैं। बुलंद दरवाजा एक दार्शनिक स्मारक है जो उत्तर प्रदेश के आगरा शहर के निकट फतेहपुर सिकरी नामक स्थान पर है। अकबर द्वारा निर्मित यह स्मारक विश्व का सबसे बड़ा प्रवेश द्वार है। विश्व का बोला जा रहा है, विश्व का सबसे बड़ा प्रवेश द्वार के नाम से इसे जाना जाता है। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अकबर अपना धार्मिक विचार विमर्श कहाँ करता था? अकबर जो धर्म अपनाया था, कौन सा धर्म है अकबर का? इस्लाम धर्म। और ये सभी धर्मों का सम्मान करता था, सभी धर्मों की ये इसके अंदर जानने की इच्छा होती थी, उत्सुक थे बहुत। तो ये जो है अपना धार्मिक विचार विमर्श माने बतियाता था कि वह हिंदू के बारे में, मुस्लिम के बारे में, जो भी धर्म वगैरह है, ये सब विचार विमर्श कहाँ किया करता था? इसका एक जगह था। जोधाबाई महल है क्या, पंच महल है क्या, इबादत खाना है क्या, बुलंद दरवाजा है क्या? तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इबादत खाना। अब नाम, आप गाना तो सुने होंगे इसका, दिल इबादत कर रहा है धड़कने मेरी सुन। तो इबादत करना मतलब प्रार्थना करना। क्या करना होता है? प्रार्थना करना होता है। चलिए देखते हैं कुछ जानकारियां। अकबर की धार्मिक और आध्यात्मिक रुचि के परिणाम स्वरूप फतेहपुर सिकरी में इबादत खाना की स्थापना 1575 ईस्वी में हुई थी। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इबादत खाना जो अकबर का था उसका स्टार्टिंग कब हुआ था भाई? 1575 में हुआ था। चलिए, इबादत खाने में उसकी धार्मिक परिचर्चाएं गुरुवार को हुआ, हुआ करती थी, गुरुवार को शाम के समय। ये भी पूछा जा सकता है इबादत खाने कब खुलते थे, तो प्रत्येक गुरुवार का शाम को। चलिए, 1578 ईस्वी में उसने इबादत खाने को धर्म संसद में परिवर्तन कर दिया और इसको क्या बना दिया 1578 में? धर्म संसद बना दिया। प्रारंभ में ये केवल मुसलमानों तक ही सीमित था, स्टार्टिंग में तो खाली मुसलमान के लिए था, लेकिन बाद में उसने इसे हिंदुओं, जैनियों, पारसियों, ईसाइयों के लिए भी खोल दिया, बाद में सभी के लिए खोल दिया। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। और एक चीज ध्यान दीजिएगा, मुगल काल को इतिहास में राम राज्य के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि अकबर, मुगल काल में अकबर का जो समय था, अकबर का समय को स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है। चलिए देखते हैं, प्रयाग नगर को इलाहाबाद यानी अल्लाह का नगर नाम किसने दिया था? प्रयाग, अभी फिर से इलाहाबाद पहले था ना, तो अभी क्या कर दिया है योगी जी ने, उसको प्रयाग कर दिया है। तो कौन दिया था नाम? तो अकबर ही दिया था भाई, ऑप्शन नंबर बी। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ जानकारियां।
प्रयाग नगर को इलाहाबाद यानी अल्लाह का नगर नाम मुगल शासक अकबर ने दिया था। यहाँ अकबर ने गंगा यमुना के तट पर एक किले का निर्माण करवाया। गंगा यमुना, अब वो वहां पे एक संगम है ना, गंगा यमुना सरस्वती प्यार का पंगा पैगाम है, जहां पे तीनों मिल जाए उसी को हम लोग संगम के नाम से जानते हैं। तो जिसे इलाहाबाद का किला भी हम लोग कहते हैं, इलाहाबाद नहीं बोलते हैं, इलाहाबाद बोलते हैं। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन ये रहा बोर्डवा पे, अकबर के आरंभिक दिनों में उसका रिजेंट कौन था? रिजेंट का मतलब क्या होता है? संरक्षक होता है। भाई कौन बचाने का काम करता था? तो अबुल फजल, बैरम खां, तानसेन, टोडरमल। तो इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा मेरे प्यारे मित्रों? वो हो जाएगा बैरम खां हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ जानकारियां। क्या जानकारी है? अकबर के आरंभिक दिनों में उसका संरक्षक यानी रिजेंट कौन था? पानीपत के द्वितीय युद्ध 1556 ईस्वी में बैरम खां के नेतृत्व में ही मुगल सेना ने हेमू के हेमू को हराया था और हेमू का सिर को काट दिया था। हेमू का मतलब क्या है? हेमचंद्र। वो किसका सेनापति था? वो शेरशाह सूरी का था। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। और उस समय अगर देखा जाए उसका कर्ता धर्ता किसका? अकबर का। वो कौन थे? वो बैरम खां थे। चलिए देख लेते हैं अकबर का अभिरक्षक कौन था? अभिरक्षक का मतलब होता है रिजेंट। क्या होता है? रिजेंट होता है। और रिजेंट तो अभी बता दिया आपको, वो क्या हो जाएगा? बैरम खां हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन ये रहा बोर्डवा पे, निम्नलिखित में से किस शासक ने जजिया को समाप्त किया था? जजिया कर, जो कि एक धार्मिक कर के नाम से जाना जाता है, लगा हुआ था, इससे पहले मुगलों ने लगाया था, उसको समाप्त करने का श्रेय भी किसको जाता है? अकबर को ही जाता है। फिर से ये जजिया किसने स्थापित कर ली? तो भाई ये जो औरंगजेब है, जिसे जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है, इन्होंने ही किया था। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन यह है, जब्ती प्रणाली के अंतर्गत वास्तविक उत्पादन का कितना अंश राज्य की मांग के रूप में निर्धारित किया गया था? तो ये जो हो जाता है, इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा? एक तिहाई हो जाएगा। एक तिहाई टैक्स के रूप में देना पड़ता था मुगल काल में, यानी अकबर के समय। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ जानकारियां। जब्ती प्रणाली के अंतर्गत वास्तविक उत्पादन का एक तिहाई अंश राज्य की मांग के रूप में निर्धारित किया गया था। अकबर ने अपने शासन के चौबीसवें वर्ष, जब इसका कितना हो गया था वर्ष, चौबीसवें वर्ष, मतलब 24 साल तक वो क्या किया था, राज किया था। उस समय 1580 में आईने दहशाला यानी टोडरमल बंदोबस्त नामक नई कर प्रणाली का प्रारंभ कर मुगल कालीन राजस्व व्यवस्था को अस्थायी स्वरूप प्रदान किया गया था। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, अकबर का प्रसिद्ध राजस्व मंत्री कौन था? तो भाई राजा टोडरमल, यानी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, टोडरमल किस मुगल शासक के प्रसिद्ध राजस्व मंत्री थे? तो अभी आपको बताएं वो क्या हो जाएगा, अकबर हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन।
अकबर के दरबार में सबसे प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन का मूल नाम क्या था? तो मूल नाम इनका था रामतनु पांडे, यानी ऑप्शन नंबर सी। चलिए इससे जुड़ी कुछ विशेष जानकारियां देख लेते हैं। अकबर के दरबार में सबसे प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन का संबंध हिंदू गौड़ ब्राह्मण परिवार से था। तानसेन के पिता का नाम मुकुंद पांडे था। इनका गांव मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले में था। तानसेन के बचपन का नाम क्या था? रामतनु पांडे था। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दीन इलाही एक नया धर्म निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो भाई अकबर के द्वारा। ठीक है, दीन इलाही क्या है? देखिए अकबर ने क्या किया था, हिंदू हो, जैन धर्म हो या ईसाई धर्म हो, इस्लाम धर्म हो, सभी का धर्म ग्रंथ को रखा, पढ़ा और उसको मिला के निचोड़ करके एक नया धर्म बनाया, जिसे क्या बोलते हैं? दीन इलाही बोलते हैं। और सबसे पहले ये दीन इलाही धर्म को किसने अपनाया? तो बीरबल ने अपनाया। चलिए देखते हैं इससे जुड़ी कुछ और क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन दीन इलाही का सदस्य बना? देखिए आपको तो हम बताएं अभी कौन था भाई, राजा बीरबल था। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अकबर के एकमात्र किस दरबारी ने दीन इलाही को स्वीकार किया? इसका भी सही उत्तर क्या हो जाएगा? बीरबल। तो इससे क्या पता लग रहा है कि दीन इलाही जो धर्म था उसका एकमात्र सदस्य कौन था? राजा बीरबल था। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति निरक्षर था? निरक्षर का मतलब भाई जो पढ़ा लिखा नहीं होता है, ठीक है, गवार जिसको बोल सकते हैं। कौन पढ़ा लिखा नहीं था भाई? जहांगीर क्या, शाहजहां, अकबर, औरंगजेब। तो इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा अकबर। ये पढ़ा लिखा नहीं था, ये चिट्ठी पढ़ने के लिए बगल वाला को देता था, बगल वाला बोले तो अपना मंत्री से पढ़वाता था। चलिए तो आपको बताना ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।